जो घटना सामने आई हैं किसी भी सब्बे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूं तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप ने किया जा सकता है आज जब मैं आपके बीच आया हूं इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूं तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्बे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पूरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोड देश वाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आग्रह करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिजगड की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक बाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्था का महत्माइं नारी का सम्मान और मैं देश वाज्यों को भी स्वाद दिलाना चाहता हूं किसी भी गुनेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से कि एक के बाद एक खदम उठाएगा मनिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप ने किया जा सकता है अरे हम तो फकीराथ है इंदुस्तानी इसलाम अमेश्चा दून जो बहुत होता है खत्म बाई बाई